ओम श्री विष्णवे नमः। जय तुलसी मैया की। आज साल की प्रथम एकादशी है। आज के दिन एकादशी व्रत की कथा और तुलसी माता की कथा सुनना बहुत शुभ माना जाता है। तो वीडियो में वही जानेंगे, वही समझेंगे। सबसे पहले आज व्रत का पारण जान लेते हैं। जैसे कि 7 जनवरी के दिन एकादशी का व्रत किया जा रहा है और 8 जनवरी को सोमवार की सुबह सात बजकर पंद्रह मिनट से नौ बजकर बीस मिनट के आसपास व्रत को खोलना सर्वश्रेष्ठ होगा। इस शुभ मुहूर्त में अपने व्रत को खोलकर अपना जीवन सार्थक और सफल करें। अब जानते हैं सबसे पहले माता तुलसी की कथा। श्री हरि विष्णु की प्रिया मानी जाती है। आज के दिन जो भक्त माँ तुलसी की कथा का श्रवण करते हैं, एकादशी व्रत उनका परिपूर्ण हो जाता है। सबसे पहले एकादशी माता की, तुलसी माँ की कहानी सुनेंगे, उसके बाद जो है एकादशी व्रत की कथा का श्रवण करते हैं। आरंभ करें। आप सभी मेरे साथ बोलें, श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा। जय श्री हरि विष्णु, जय तुलसी मैया की। एक कन्या थी, जब वह बड़ी हुई तो उसको समझ आया कि वह तुलसी माँ का नियमित पूजन पाठन करे तो उसका जीवन धन्य हो जाएगा। वह रोज तुलसी माँ का पूजन करती थी। उसका प्रतिदिन का नियम था कि तुलसी माता जी का पूजन करके ही भोजन किया करती थी। जब वह कन्या शादी के लायक हुई, जब उसने माता पिता ने उसे शादी जो है विशेष तौर पर करवाने के लिए वर ढूंढना शुरू किया, तब जो है कन्या को उसके माता और पिता ने गरीबी के कारण दहेज में एक तुलसी का गमला दिया और वह कुछ भी नहीं दे पाए। ससुराल में वह प्रतिदिन सवेरे उठते ही पूजा करती, फिर उसके बाद ही भोजन खाना खाने के लिए बैठती और जो है सभी उसका इस बात से मजाक उड़ाते थे, क्योंकि ससुराल में देरानी जेठानी सभी थी। दोनों जेठानियां खासतौर पर उसे बहुत परेशान करती थी। वह दोनों उसका मजाक बनाती कि बड़ी नियम धर्म वाली बनती है। उन दोनों को उससे बहुत ईर्ष्या होती थी, इसलिए वह दोनों तुलसी जी का गमला छुपा देती थी, जिससे कि कन्या अपने नियम से टूट जाए और बिना पूजा पाठ के ही अपना जो है पूरा दिन भूखी रहे और खाना न खा पाए। वह कन्या बड़ी मुश्किल से गमला ढूंढती, अच्छे से पूजन करती, फिर खाना खाती थी। वह गमला ढूंढ कर लाती तो एक दिन उनकी जेठानी ने क्या किया कि गमला ही कहीं दूर फेंक दिया। कन्या ने खूब घर परिवार में गमला ढूंढा, परंतु तुलसी माता कहीं नहीं मिली। वह बहुत परेशान हो गई। उस दिन तो उसने पूरी रात पूरे दिन खाना नहीं खाया। उसने नियम जो ले रखा था, उस कन्या की सच्ची भक्ति देखकर माता तुलसी उससे बहुत प्रसन्न हुई और उसके कमरे में तुलसी माता का गमला स्वयं प्रकट हो गया। अगले दिन सुबह जब वह उठी तो देखती है कि उसके खाट के चारों ओर उसके कमरे में माँ तुलसी सुंदर स्वरूप में विराजमान है। वह देखकर बहुत प्रसन्न हो गई कि अब मेरी तुलसी माता को कोई चोरी नहीं कर सकेगा, पूजन करने के लिए भी कहीं और नहीं जाना पड़ेगा और कोई मेरी तुलसी माता को कहीं फेंकेगा भी नहीं। वह तो जल्दी से उठकर स्नान करती और तुलसी माता का पूजन कर लेती।
जब वह खाना खाने बैठी तो उसकी जेठानियाँ मजाक करने लगी कि हो गया तेरा धर्म पूरा, टूट गया तेरा सब नियम धर्म। उस पर हंसती खिलखिलाती उससे पूछती कि तुलसी जी की पूजा कर ली क्या? तो देवरानी बड़े प्रेम से धीरे से कहती, हाँ मैंने कर ली है। तब भक्तजनों जेठानियाँ बोलती हैं कि कहाँ से कर ली, गमला तो हमने फेंक दिया था। देवरानी कहती है कि देख लो, कमरे में खाट पर माँ तुलसी जी लगी हैं, कमरे में पूरी तरह से तुलसी मैया का घर बना हुआ है। जेठानियाँ बहुत शर्मिंदा हुई और बोली कि देवरानी तेरी भक्ति सच्ची है, हमने तुझे परेशान किया, हमें क्षमा कर दे। देवरानी उन्हें माफ़ कर देती है और सभी भक्तजन तुलसी माता का विशेष पूजन अर्चन उस दिन से नियमबद्ध तरीके से करती हैं। ऐसी सुंदर महिमा है माँ तुलसी की, जो भी भक्त उनका पूजन करती हैं और उनका नियमित पूजा अर्चना दीपदान उनके निमित्त करती है, माँ तुलसी उनकी सदा सर्वदा सौभाग्य की रक्षा करती हैं और परिवार में खुशियाँ बनी रहती हैं। हम सभी भी माँ तुलसी से यही प्रार्थना करते हैं कि हे तुलसी माँ, जैसी कृपा आपने देवरानी पर करी, हम सभी भी पर भी करना। जय तुलसी मैया। अब जानते हैं एकादशी व्रत की सुंदर कथा। कथा इस तरह से है जिसमें अर्जुन कहते हैं कि हे प्रभु, हे कमल नयनन, आप जो है मोक्षदा एकादशी, पुत्रदा एकादशी, सभी एकादशियों का महत्व और कथा मुझे सुनाए हैं। कृपया मैं आपसे करबद्ध होकर विनम्र निवेदन करता हूँ कि हे कमल नयनन, मोक्षदा एकादशी व्रत कथा सुनकर मैं धन्य हो गया। हे मधुसूदन, आप पौष माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी की महिमा भी बताने की कृपा करें। उस एकादशी का क्या नाम है, उस दिन किस देवता की पूजा की जाती है, उस व्रत का क्या विधान है, मुझ पर कृपा करते हुए आप मुझे सविस्तार बताएं। अर्जुन की जिज्ञासा सुन कृष्ण ने कहा, हे कुंती पुत्र, तुम्हारे प्रेम के कारण मैं तुम्हारे प्रश्नों का विस्तार से उत्तर देता हूँ। अब तुम इस एकादशी का महत्व सुनो। हे पार्थ, इस एकादशी के द्वारा भगवान विष्णु को शीघ्र प्रसन्न किया जा सकता है। पौष माह की कृष्ण पक्ष की एकादशी का नाम सफला एकादशी है। इस एकादशी के आराध्य देव नारायण हैं। इस एकादशी के दिन श्री मन नारायण जी की विधि विधान से पूजा और श्रद्धा भावना से उनका विशेष पूजन अर्चन करना चाहिए। हे पांडुनंदन, इसे सत्य जानो कि जिस तरह नागों में शेष नाग, पक्षियों में गरुण, ग्रहों में सूर्य और चंद्र, यज्ञों में अश्वमेध यज्ञ और देवताओं में भगवान विष्णु हैं, उसी प्रकार व्रतों में एकादशी व्रत श्रेष्ठ है। हे अर्जुन, एकादशी का व्रत करने वाले व्यक्ति भगवान श्रीहरि को अत्यधिक प्रिय होते हैं। इस एकादशी में नींबू, नारियल, नैवेद्य आदि अर्पण करके भगवान नारायण की विधि विधान से पूजा करनी चाहिए। मनुष्य को पांच सहस्त्र वर्ष तपस्या करने से जिस पुण्य का फल प्राप्त होता है, वही पुण्य श्रद्धापूर्व रात्रि जागरण सहित सफला एकादशी का उपवास करने से मिल जाता है। हे कुंती पुत्र, अब तुम सफला एकादशी की कथा ध्यान से सुनो। प्राचीन नगर में चंपावती नगरी में महिष्मान नाम का एक राजा राज्य करता था। उसके चार पुत्र थे। उसमें सबसे बड़ा पुत्र जो है महापापी था, जिसका नाम लुम्पक था और वह दुष्ट प्रवृत्ति का था। वह हमेशा पर नारी गमन में वैश्याओं के यहाँ अपना समय व्यतीत और अपने पिता का धन व्यय करने में समय व्यतीत करता था। देवता, ब्राह्मण, वैष्णव आदि सुपात्रों की निंदा करने में उसे अति प्रसन्नता होती थी। सारी प्रजा उसके कुकर्मों से बहुत ज़्यादा दुखी थी, परंतु युवराज होने के कारण सब चुपचाप उसके अत्याचारों को सहन करने के लिए विवश थे और किसी में भी इतना साहस नहीं था कि कोई राजा से उसकी शिकायत कर सके। परंतु बुराई अधिक समय पर पर्दे में नहीं रहती। एक दिन राजा महिष्मान को लुम्पक के कुकर्मों का पता चला। जब राजा अत्यधिक क्रोधित हुआ और उसने लुम्पक को अपने राज्य से निकाल दिया। पिता द्वारा त्यागते ही लुम्पक को भी सभी तरह के जो राज्य के राजकुमार को चीज़ें थी वह पूर्ण रूप से उससे छीन ली गई। अब वह सोचने लगा कि मैं क्या करूं, कहाँ जाऊं। अंत में उसने रात्रि को पिता के ही राज्य में चोरी करने की ठानी। वह दिन में राज्य से बाहर रहने लगा और रात्रि को अपने पिता की नगरी में चोरी करता और अन्य बुरे कर्म करता था। रात को वह जाकर नगर के निवासियों को मारता, कष्ट देता। वन में वह निर्दोष पशु पक्षियों को मारता, उनका भक्षण करता। किसी किसी रात में वह नगर में चोरी आदि करते हुए भी पकड़ा जाता तो राजा के डर से पहरेदार उसे छोड़ देते थे। कहते हैं कि कभी कभी अनजाने में भी प्राणी ईश्वर की कृपा का प्राप्त बन जाता है। ऐसा ही कुछ हुआ लुम्पक के साथ। जिस वन में रहता था वह वन भगवान को भी बहुत प्रिय था। उस वन में एक प्राचीन पीपल का पेड़ था तथा वह वन सभी देवी देवताओं का क्रीड़ा स्थल माना जाता था। वन में उसी पीपल वृक्ष के नीचे महापापी लुम्पक रहता था। कुछ दिन बाद पौष माह की कृष्ण पक्ष की दसवीं के दिन वस्त्रहीन होने के कारण लुम्पक तेज ठंड से मूर्छित हो गया। ठंड के कारण वह रात को सो न सका और उसके हाथ पैर अकड़ गए। वह रात बड़ी कठिनता से बीती, किंतु सूर्य उदय होने पर उसकी मूर्छा नहीं टूटी। जो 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 था त्यों ही पड़ा रहा। सफला एकादशी की दोपहर तक वह पापी मूर्छित अवस्था में ही रहा।
जब सूर्य के तपने से वह कुछ गर्मी मिली, तब वह दोपहर में कहीं होश में आया। उसने अपने ही स्थान से उठकर किसी प्रकार से वन में भोजन की ओर खोजने के लिए निकल पिया, परंतु उस दिन वह शिकार करने में असमर्थ था, इसलिए पृथ्वी पर गिरे हुए फलों को लेकर पीपल वृक्ष के नीचे रख गया। तब भगवान सूर्य अस्तांचल की ओर चले गए। भूखा होने के कारण वह फलों को न खा सका, क्योंकि वहाँ तो वह नित्य जीवों को मारकर मांस खाता था और कहाँ वह फल का था। उसे फल खाना तनिक भी अच्छा नहीं लगा। अतः उसने उन फलों को पीपल की जड़ पर रख दिया और दुखी होकर बोला, हे प्रभु, यह फल आपको ही अर्पण है, इन फलों से आप तृप्त हो जाना। ऐसा कहकर वह रोने लगा और रात को उसे नींद आ गई। सारी रात रोता रहा। इस पर उस उससे जाने अनजाने में एकादशी का व्रत हो गया। उस महापापी के इस उपवास और रात्रि जागरण से भगवान श्री हरि अत्यंत प्रसन्न हुए और उसने सभी पाप उससे द्वारा हुए थे नष्ट हो गए। अत्यधिक विवश वह था और मन ही मन अपने कुकर्मों के लिए पछता रहा था। सुबह होते ही एक दिन एक दिव्य रथ जो है सुबह उठते ही उसे दिखा। सजा हुआ वह रथ था, उसके सामने वह खड़ा हो गया। आकाशवाणी हुई, हे युवराज भगवान नारायण, तेरे प्रभाव से, नारायण के प्रभाव से सभी तेरे पाप नष्ट हो गए हैं। अब तो अपने पिता के पास जाकर राज्य कर। जब वह आकाशवाणी लुम्पक ने सुनी तो वह प्रसन्न होता हुआ बोला कि हे प्रभु, आपकी जय जयकार हो। ऐसा कहकर उसने सुंदर वस्त्र धारण किए और फिर अपने पिता के पास चला गया। पिता के पास पहुंचकर उसने सारी कथा पिता को सुनाई। पुत्र के मुख से सारा वृतांत सुनकर पिता ने अपना सारा राज्य अपने पुत्र को छोड़कर वह स्वयं वन में चले गए। अब लुम्पक शास्त्रानुसार राज्य करता और पर स्त्री और पर गमन और सभी जो कार्य थे उसने पूर्ण रूप से छोड़ दिए। उसकी स्त्री पुत्र भगवान विष्णु के परम भक्त बन गए। उसने राज्य में घोषणा भी यह करवा दी कि संपूर्ण जो है व्यक्ति एकादशी व्रत करे और यज्ञ हवन पूजन पाठन में अपना समय व्यतीत करे। वृद्धावस्था अवस्था होने पर वह भी अपने पुत्र को राज्य सौंप कर वन में चला गया और पूरी उम्र उसने प्रभु सेवा, मानव सेवा में अपना समय व्यतीत करा और अंत में परम पद उसे पार्थ जो है प्राप्त हुआ। हे पार्थ, जो मनुष्य श्रद्धा और भक्तिपूर्व तरीके से सफला एकादशी का उपवास करते हैं उसके सभी पाप नष्ट हो जाते हैं और अंत में मुक्त हो वह जाता है। हे अर्जुन, जो मनुष्य इस सफला एकादशी का महत्व को नहीं समझते उन्हें पूंछ और सींगों से विहीन पशु ही समझा जाए।
सफला एकादशी के महत्व को पढ़ने और श्रवण करने से पापी को राजसूय यज्ञ के समान फल प्राप्त होता है। ऐसी सुंदर है हमारे श्री हरि विष्णु की महिमा। यह सफला एकादशी कथा हमें भगवान के अति कृपालु होने का भान कराती है। यदि कोई मनुष्य अज्ञानवश भी प्रभु का स्मरण कर लेता है तो उसके पूर्ण फल उसे प्राप्त होते हैं। यदि मनुष्य निश्चल भाव से अपने पापों की क्षमा मांगे तो भगवान उसके बड़े से बड़े पाप कर्म को नष्ट कर देते हैं और उसे क्षमा दान देते हैं। लुम्पक जैसा महापापी भी भगवान श्रीहरि की कृपा से वैकुंठ का अधिकारी बन गया। इस तरह से सुंदर यह कथा थी, आपने श्रवण किया, आपका बहुत बहुत आभार और धन्यवाद। आप सभी चैनल पर नए हैं तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। जय श्री हरि विष्णु।